आज के वीडियो में हम बात करेंगे mammography test या मैमोग्राफी स्क्रीनिंग या mammogram क्या होता है, ये कैसे करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। मैं हूं Mr Shyam. यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। breast cancer का पता लगाने के लिए मैमोग्राफी की जरूरत पड़ती है। mammogram या मैमोग्राफी क्या होता है? देखो, mammogram में भी एक एक्सरे जैसा ही होता है, बट यहाँ थ्री डी एक्सरे लिया जाता है, यानी तीनों चारों साइडों से एक्सरे लिया जाता है ब्रेस्ट का। स्तन कैंसर का शुरुआती लक्षणों को देखने के लिए डॉक्टर mammogram का जांच करवाता है। नियमित mammogram जांच कराने से डॉक्टर को स्तन कैंसर का जल्दी ही पता लग जाता है। डॉक्टर को तीन साल पहले ही mammogram देख के पता कर सकता है कि आपके ब्रेस्ट में कुछ गांठ या कुछ चेंजेस हो रहा है। mammogram कैसे किया जाता है? आप एक विशेष एक्सरे मशीन के सामने खड़े होंगे। एक टेक्नोलॉजिस्ट आपके ब्रेस्ट को प्लास्टिक की प्लेट पर रखेंगे। एक और प्लेट ऊपर से आपके ब्रेस्ट को मजबूती देगी। प्लेट स्तन को समतल कर देती है। एक्सरे लेते समय ब्रेस्ट को स्थिर बनाए रखती है। आप कुछ दबाव महसूस करेंगे। स्तन का साइड दृश्य के लिए ये चरण दोहराया जाता है। इस तरह से दूसरे ब्रेस्ट का एक्सरे लिए जाएगा। टेक्नोलॉजिस्ट चार साइड से एक्सरे की जांच लेता है। यह सुनिश्चित करता है कि जो एक्सरे में चित्र आ रहे हैं वो बिल्कुल क्लियर हैं, तब तक आपके ब्रेस्ट के एक्सरे लेते रहेगा। mammogram कराने पर कैसा महसूस होता है? देखिए, इस जांच कराने में कोई दर्द नहीं होता, बस थोड़ा सा अनकंफर्टेबल महसूस हो सकता है या ब्रेस्ट को प्लेट के नीचे लगाया जाता है तो दबाव महसूस हो सकता है। इस जांच को करने में कुछ ही पल का टाइम लगता है। थोड़ा बहुत आपको दबाव या थोड़ी सी तकलीफ हो रही है तो वो जल्दी ही समाप्त हो जाती है। यदि आपको मासिक धर्म होने वाला है या हो रहा है तो आपको अधिक संवेदनशील आपके ब्रेस्ट हो सकते हैं। उस टाइम आपको mammogram नहीं कराना चाहिए। mammogram विशेष जांच करने वाला डॉक्टर को रेडियोलॉजिस्ट कहा जाता है। वह स्तन कैंसर या अन्य समस्याओं का शुरुआती लक्षणों को ही एक्सरे में देख लेता है और एक जांच रिपोर्ट तैयार करता है। mammogram कराने से पहले आपको किन-किन बातों की ध्यान रखना है। कोशिश करें कि माहवारी आने के एक सप्ताह पहले या माहवारी जब आपको हो रही है तो उस टाइम mammogram ना कराएं, तब आपके स्तन कोमल और सूजे हुए हो सकते हैं, जिससे आपको जांच कराने में भी अनकंफर्टेबल होगा और आपकी रिपोर्ट भी क्लियर नहीं आएगी। आपको mammogram के दिन परफ्यूम, कोई पाउडर, कोई क्रीम नहीं लगाना, क्योंकि उसके स्पॉट एक्सरे में आ सकते हैं, धब्बे के रूप में दिखाई दे सकते हैं, जिससे आपकी जांच रिपोर्ट तैयार करने में परेशानी हो सकती है। mammogram जांच जब की जाती है तो आपके ऊपर के कपड़े उतारे जाते हैं, तो आप ऐसे कपड़े पहन के आए जो ऊपर का टॉप आप आराम से उतार सकें। हॉस्पिटल में एक गाउन मिलता है तो वो गाउन पहना जाता है, जिससे आप सुविधा से इस गाउन पहनाने के बाद में जो आपका रेडियोलॉजिस्ट आपकी हेल्पर करता है जांच करवाने में, वो आराम से आपकी जांच करवा सकता है। यदि आपका mammogram सामान्य है, आपकी जांच नॉर्मल है, तो आपको क्या करना चाहिए? इस mammogram के एक साल बाद आपको फिर से mammogram करवाना चाहिए।
mammogram का सबसे अच्छा रिजल्ट तब मिल पाता है कि डॉक्टर आपके पिछले वाले mammogram को फिर अगले एक साल वाले mammogram को दोनों को कंपेयर करे कि आपके ब्रेस्ट में पिछले में और आज वाले में कुछ चेंजेस तो दिखाई नहीं दे रहे, क्योंकि एडवांस पता करने के लिए ये देखना बहुत ज़रूरी है कि पिछले में और आज के टाइम में कुछ बदलाव तो नहीं है आपके ब्रेस्ट में। यदि आपका mammogram असामान्य है या आपकी रिपोर्ट नॉर्मल नहीं है, एक असामान्य mammogram या एबनॉर्मल रिपोर्ट का हमेशा ये मतलब नहीं होता कि आपको कैंसर है, लेकिन डॉक्टर एक निश्चित रूप से आपकी जांच दोबारा करवा सकता है और आपके जो ब्रेस्ट का विशेषज्ञ अलग से डॉक्टर होता है उसके पास भेज सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको कैंसर है या सर्जरी की ज़रूरत है। ये डॉक्टर स्तन की समस्याओं का निदान का विशेषज्ञ होता है, इसलिए उसके पास भेजता है कि वो ये mammogram देख के डिसाइड करे कि आगे आपको क्या जांच करानी है। ट्यूमर जैसा दिखाई दे रहा है तो वहाँ नीडल बायोप्सी की सलाह दे सकता है, यानी नीडल से एक सैंपल लिया जाएगा और उसके बाद में उस जांच को लेबोरेटरी भेजा जाएगा कि ये जो गांठ है वो कैंसर की है या नॉर्मल है, ये किस टाइप की है, इस चीज़ का पता लगाने के लिए विशेषज्ञ के पास आपको भेजा सकता है। मैं हूं Mr Shyam और ऐसे ही मेडिकल नॉलेजेबल वीडियो मैं बनाता रहता हूं। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.